हेलो एब्रिवान मैं हूँ आपकी फ्रेंड फूडी जेश्री आज मैं लेके आई हूँ खटा मीठा मैंगो पिकल तो चलिए स्टार्ट करती हूँ गर्मी के लिए एकदम आइडियल पिकल तो मैं ये 500 ग्राम मैंगो को अच्छे से छील के फिर क्लीन करके उसका साथ एक दस निट का बाद एक कड़ाई के अंदर मैं अभी मैंगो को दे रही हूँ साथ में दे रही हूँ 250 ml सुगर यानी एक कप आपका मैंगो अगर बहुत ज्यादा खटा है तो आप थोड़ा और ज्यादा दे सकते हैं गैस को एक तमी धिमी आज पे रखी हूँ और बीच बीच में इसे हिदाना पड़ेगा और मैंगो का जो खुद का पानी है वो छोड़ने लगेगा और हीट के वज़े से शुगर भी पिगल जाएगा देखिए मेरा शुगर पिगल चुकी है साथ में दे रही है वान टेविल स्पून कस्मिरी मिर्ज क्वार्टर स्पून हल्दी फिर से इसे मिक्स कर रहे हूँ तो देखिए मैंगो अपने आ पे कूक हो रहे है दस से पंद्रा मीट टाइम लगा देखिए एक दमी पर्फेक्ट बॉयल हो चुका है अभी मैं इसके लिए एक ड्राइ मसाला बनाऊंगे एक पैन गरम करके इसके अंदर दे रहे हूँ वान टी स्पून पाच खोड़ोन वान टी स्पून स्वाब वान टी स्पून जीरा इन चीजों को अच्छे से भून करके इसका साथ दे रहे हूँ तीन से चाल ड्राइ रेड चिली इसे भी अच्छे से ड्राइ रोस्ट करूंगे सभी चीजों को ड्राइ रोस्ट होने का बाद ठंडा करके एक मिक्सी जार में इसे पीस के पाड़र बनाऊंगे इधर खटे मीठे आम की अच्छार भी एकदम ठंडा हो चुकी है इसके अंदर एक से ड्राइ पाड़र देखे फिर से मैं मिक्स करके एक स्टेरिलाइज किया हुआ जार के अंदर मैं सालो भर के लिए रख दूगे जी हाँ ये आराम से आपका ऐस इटी सालो भर तक रहे जाएगा तो चलिए अभी इसे एंजोई करते हैं देखिए कितना अच्छा आम का आचर बन है अगर अप मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे ही सपोर्ट करते जाएए हलो कहां जा रहे हैं अभी तक रेसिबी खतम नहीं हुआ चलिए स्टार्ट करती हूँ नेक्स रेसिबी खटा मिठा और एक आम का अच्छा आम का जेली आम के जेली के लिए आम को अच्छा से दो के फिर उसे चिलका चिलके ग्रेटर से ग्रेट करके फिर देखिए नमक से मैं आधा चमच नमक से इसे 10-15 मिनिट मिक्स करके रख दूँगी एक चन्नी में इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाएगा नमक को अच्छा से मिक्स करके इसे मैं देखिए बान के अभी रख दे रहे हूं 15-20 मिनिट के लिए तो 15-20 मिनिट के बाद ऐसे जो मैंगो का एक्स्ट्रा पानी है निचोड के फेक दूँगी देखिए मैंगो का इतना पानी निकला इससे आम का खट्टा पन भी थोड़ा कम हो जाएगा क्यूंकि ये मिठा आचार है अभी एक कडाई के अंदर एक ग्रेट किवा मैंगो को लेके इसके साथ दे रही हूं शक्कर डिल्ड कप शक्कर मैं दे रही हूं अच्छे से अभी मैंगो और शक्कर मिक्स करके धिमी याच में रखूंगी अपने आप ये शुगर पिग लेगा साथ में दे रही हूं हाप चमच नमक अच्छ नमक तो देखिए सुगर धीरे धीरे पिगल रहा है अभी इसके अंदर जाएगा वान टेबिल स्पून कस्मीरी लान मिर्ज इससे कलर भी बहुत सुंदर आएगा और कस्मीरी मिर्ज का तिखापन भी जेलिक अंदर आ जाएगा एकदम धिमी याच पे इसे पका रही हूं दे रही हूं टू टेबिल स्पून विनिगर यह पीजर्बिटिब का काम करेगा और इसी का साथ दे रही हूं पहले से पीसी वी एक टेबिल स्पून ड्राय रोस्ट मासाला फिर से मिक्स करके इसे ठंडा होने का बाद एक क्लींजर में स्टोर करके रखूंगी तो देखिए बन गया ना मेरा जटपड से खटी मिठी वैंगो पिकल खाए खिलाए और इसे एंजोई कीजिए थैंक यू पर वाचिंग